जंगल का नाम सुनते ही हमारे जहन में एक तस्वीर आती है जिसमें जमीन पर लगे हुए बड़े-बड़े पेड़ और वहां पर रहने वाले तमाम तरह के जानवर लेकिन मैं आपको ये कहूँ कि एक जंगल ऐसा भी है जो समंदर के पानी के उपर है और उसका एरिया भी बाकी जमीनी जंगलों की तरह ही है जी हाँ हम बात कर रहे हैं मैंगरोब के जंगलों की जो विश्व में सबसे बड़े मैंगरोब के जंगलों में से एक है तमिलनाडू में कडिलूर इस्थित पिचावरम मैंगरोब जंगल पश्चिम बंगाल के सुन्दरवन इस्थित मैंगरोब जंगल के बाद विश्व में दूसरे सबसे बड़े मैंगरोब जंगल है हम आपको घुमाएंगे समुंदर की उपर पाई जाने वाले मैंग्रोव के विशाल जंगल और बताएंगे कि यहां रहने वाले लोगों के लिए या कितने मददकार है पिचे वरम आने के लिए आप स्कूटी या फिर कैब से भी आ सकते हैं या पॉड़ुचरी से महज दो गंडे की दूरी पर है कर्मी जाधा होने के कारण हमने पॉड़ुचरी से कैब से जाने का फैसला किया वैसे मौसम अच्छा हो तो स्कूटी अच्छा आप्शन हो सकती है हम सुबा सुबा नास्ता करने के बाद निकले पिचावरम के लिए यहां पहुचने के बाद हमने देखा कि लोगों की काफी भीड लगी हुई है और हमें जंगल में जाने के लिए टिकट भी लेनी होगी क्योंकि जंगल में हमें बोट के साहरे जाना होगा वर्तवान में तमिलनारू परेटर नविकास निगम एक बोट हाउस चलाता है यहां अप्रेल और चून के बीच पीक सीजन के दौरान परेटकों की भीड अधिक होती है परेटकों के लिए रोबोट और मोटरबोट उपलब्ध है मोटरबोट बड़े गुरूप के लिए अच्छी होती है और यहां आपको कुछी घंटों में संबुद्रतट पर ले जा सकती है दूसरी और चप्पू वाली नावें सक्री नहरों और घने जंगल में घूमने के लिए एक अच्छा आप्शन है चूकि दुपहर तक मौसम गर्म और उमस भरा हो जाता है इसलिए सला दी जाती है कि सुबह जल्दी मेंगरो पर जाए नाव में चार लोग आ सकते हैं जिसका किराया 400 रुपेर प्रतिगंटे लिया जाता है अगर आप 6 लोग जाएंगे तो वही किराया बढ़कर 600 रुपेर प्रतिगंटे हो जाएगा और अगर आपका परिवार बढ़ा है तो आप मोटर बोट भी ले सकते हैं हम दो लोग थे तो हमने भी एक फैमिली के साथ जाने का फैसला किया और मोटर बोट को हायर किया जिसका किराया 8 लोगों के लिए 1800 रुपे था जिसमें हम 2 किलोमीटर का एरिया घूम सके सुबा 8 बजे से शाम 5 बजे तक बोटी की सुवदा उपलब्ध रहती है यहां मैंगरोब पेड़ों की लगवग 80 विवन प्रजातिया है जहां बैक वाटर होने की वजे से पानी धीमी गती से बेहता है और मिटी को वही रहने देता है पिचे वरा मैंगरोब जंगल ऐसी जगह है जहां बहुत कम परियाटक पहुंचते है हैरानी की बात यह है कि यह दुनिया के सबसे बड़े मैंगरोब जंगलों में से एक है मैंगरोब और किलरी बैक वाटर वेल लार कोलिडम मोहाना से निकलते है यहाँ 1200 हेक्टेर में फैला हुआ है और बंगाल की खाड़ी में मिल जाता है वहाँ यह एक लंबे रेत के किनाले से अलग हो जाता है इन मैंगरोब को दुनिया के सबसे हेल्दी मैंगरोब में से एक माना जाता है इसमें कई ध्वीप हैं जो हर जगे अंगिनत छाड़ियों और पेड़ों से जुड़े हुए हैं जंगल में पचास से अधिक ध्वीप और विमिन आकारों की अंगिनत नहरे हैं इन ध्वीपों पर पेलिकिन, स्पूनमिल, बगुले, जलकाग और स्निप जैसे कई पक्षी हैं प्रवासी पक्षियों को देखने के लिए सितंबर से अप्रेल का समय सबसे अच्छा माना जाता है यहां के पेड़ों की खास बात यह है कि यह पेड़ 10 फीट तक उचे हो सकते हैं आपको यह जानकर हैरानी होगी कि मैंगरूव वन के कारण ही 2004 में आई विनाशकारी सुनामी का प्रकॉप यह खाफी कम हुआ था सुनामी ने तमिलनाडू में नागा पटिनम को व्यापक नुक्सान पहुचाया था लेकिन पिचावरम और उसके आसपास के शेत्रों में सुनामी का जाधा प्रकॉप देखने को नहीं मिला या शेत्र घनी मैंगरूव जंगल से भरा हुआ था या उन्हें अधियासे घट्णाओं में से एक थी जिसने इस तत्य पर ध्याना करशित किया कि अगर मैंगरूव प्रकृतिक आपदाओं के दोरान प्रकृतिके विनाश में कवच का काम कर सकते है नाम की सवारी आपको नीले समंदर, नीले आसमान और सेंटर में मैंगरूव की बीच में ले जाती है जैसे ही आप अंधिरी सक्री नहरों से गुजरेंगे, आप यहाँ देखकर चकित रह जाते हैं कि कैसे पीर पानी में गहरी जड़े जवाते है बमश्किल किसी धूप के साथ लंबी लटकती पिड़ की डालियां आपको रोमांस से भर देती है और आपको लगेगा कि आप यहाँ इन से हमेशा घेरे रहें तमिलारों के पिचवरम मेंगरूब का दोरा करना सच मुझ एक अलग दुनिया की यात्रा करने जैसा है बड़ी और छोटी नहरों का विशाल इस्तर और कुछ द्वीब यहाँ आने वाले पैटकों को अचम्भित कर देते हैं ज़र आप मेंगरूब जंगल घूम रहे होंगे तो जो नाव वाले भाईया आपके साथ जाएंगे वो आपको अंदर रहाने के लिए 100 रुपे प्रतिवक्ती मागेंगे और आपको जंगल के कहीं अंदर के नजारे दिखाने के लिए कहेंगे इसके साथ ही वाग गायट का काम भी करते हैं मैं आपको सला देता हूँ कि अगर आपको या ट्रिप यादगार बनानी है तो या 100 रुपे जरूर खर्च करें या नावले भाईया आपको यह भी दिखाएंगे कि कहा कि साथ इंडियन फिल्म की शूटिंग होई थी यहाँ आना ऐसा एसास है जिसे आप टीवी पर अनुवर नहीं कर सकते आप यहाँ पर आएंगे तो आपको लगेगा कि आप जरूर किसी दूसरे क्रह पर आ गई है यहाँ की ट्रेप पूरी होने से पहले मैं आपको यह भी बता दूं कि पिचावरम मैंगरोव जंगल बहुत ही घना है मजे की बात यह है कि दुनिया का सबसे बड़ा मैंगरोव वन भारत में पच्छे मंगाल राज में भी है इन मैंगरोव वनों की पहचान हाली में स्वदेशी प्रयावरण के रूप में की गई जिनन संदक्षित करने के लिए बहुत ध्यान देने की अवस्थिक्ता भी है क्योंकि ये प्रयावरण तंत्र को संतलुन बनाए रखने में बहुत बड़ा योगदान देते है तो इस तरह हमारी तीन दिन की पुर्णिचेनी की यात्रा खत्म ही और यहां से हम महावली पुर्म के लिए निकल गए अगले वीडियो में हम आपको महावली पुर्म के बारे में जानकारी देंगे अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर कीजेगा और ऐसी ही जानकारीों के लिए चैनल को सबस्क्राइब कीजेगा